Hi mommies and daddies, welcome back to momcom India. Pregnancy में हम अपना बहुत ध्यान रखते हैं ताकि हमारा बेबी हेल्दी हो सके। हाउएवर, जब बेबी की बर्थ होती है, आप बेबी को हॉस्पिटल से लाने से पहले कुछ एग्जामिनेशंस, कुछ चेक्स ज़रूर कराएं ताकि बेबी का लाइफ लॉन्ग हेल्थ अच्छा रह सके। इस बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन हिट कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। Now let's get started. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जिस एग्जामिनेशन की मैं बात कर रही हूँ, जो मैं आपको टेस्ट्स बताऊंगी, इंडिया में ये कंपलसरी नहीं है, ये ऑप्शनल है। तो अगर पेरेंट्स चाहें तो वो ये टेस्ट बेबी के बर्थ पे करा सकते हैं, अगर वो नहीं चाहते हैं तो वो बेबी को नॉर्मल डिस्चार्ज करा के घर ले जा सकते हैं, वो बाद में करवा सकते हैं या वो चाह के नहीं भी करवा सकते। हाउएवर, मुझे एज अ मदर ये लगता है कि ये जो टेस्ट मैं आपको बताऊंगी ये बहुत ही ज़रूरी है टाइम पे कराना, क्योंकि अगर कोई प्रॉब्लम हुई तो टाइम पे बच्चे का ट्रीटमेंट होने से आपको ही फ़ायदा होगा। नहीं तो क्या होता है कि बच्चों के साथ हमें चीज़ें काफ़ी लेट पता चलती हैं, जिसकी वजह से ट्रीटमेंट्स डिले हो जाते हैं और फिर कॉम्प्लिकेशंस बढ़ जाती हैं। तो सबसे पहला टेस्ट मैं आपको सजेस्ट करूंगी न्यूबॉर्न हियरिंग टेस्ट। तो बेसिकली बच्चे के सुनने की शक्ति, ये एक बहुत सिंपल टेस्ट है, इसमें बच्चे को कोई पेन डिस्कम्फर्ट नहीं होता। एक मशीन होती है जिसको बच्चे के कान के पास लाया जाता है और एक टेस्ट रन किया जाता है, कुछ सेकंड्स लगते हैं और रिजल्ट भी आपको इमीडिएटली मिल जाता है। इसका एक एडिशनल चार्ज होता है जो आपको हॉस्पिटल को देना पड़ता है, बट इससे आपको ये पता चलता है कि आपके बच्चे के सुनने की जो शक्ति है वो बिल्कुल ठीक है। अगर आप ये टेस्ट नहीं कराते हैं और मान लीजिए कि आपके बच्चे के सुनने में कोई प्रॉब्लम्स है, तो वो आपको 2.5-3 साल से पहले पता नहीं चलता है। जब हम देखते हैं कि बच्चे की स्पीच डिले हो रही है, बच्चा बोल नहीं पा रहा, या जब हम बच्चे को बुलाते हैं तो वो ठीक से सुनता नहीं है, या वो सही से सुन ही नहीं पा रहा है, तेज़ साउंड पे रिएक्ट ही नहीं कर रहा है, तब जाके हमें ये चीज़ें रियलाइज़ होती हैं और तब तक बहुत लेट हो चुका होता है। इसलिए इस सिंपल टेस्ट को अपनी हॉस्पिटल चेकलिस्ट का पार्ट ज़रूर रखें। दूसरा टेस्ट होता है एक ब्लड टेस्ट, जिसमें ऐसी बीमारियों को टेस्ट किया जाता है जो बच्चे के लिए लाइफ थ्रेटनिंग हो सकती हैं या फिर बच्चे के एक हेल्दी लाइफस्टाइल लीड करने में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं। अब यहाँ जो हम बीमारियों की बात कर रहे हैं वो है जैसे थायराइड। काफ़ी बच्चों को पैदाइशी से ही थायराइड होता है, जिसकी वजह से वो एक्स्ट्रा मोटे हो जाते हैं या फिर एक्स्ट्रा वेट लूज करते हैं और पेरेंट्स को काफ़ी टाइम लग जाता है ये समझने के लिए कि प्रॉब्लम क्या है। दूसरी बीमारी है जैसे G6PD। G6PD एक ऐसी डेफिशिएंसी है बॉडी में जिसमें क्या होता है कि कुछ ड्रग्स, कुछ ऐसी दवाइयाँ होता है, अगर वो आपकी बॉडी में जाती हैं तो आपकी बॉडी का एक अजीब सा रिएक्शन हो जाता है। रिएक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग भी हो सकता है, माइल्ड भी हो सकता है। अब बच्चों के साथ क्या होता है, बच्चे बीमार पड़ते रहते हैं, अलग अलग वायरसेस, बैक्टीरिया, बीमारियाँ उनके साथ चलती रहती हैं। तो अगर आपको नहीं पता होगा कि कौन सी ऐसी दवाइयाँ हैं जो मुझे अपने बच्चे को नहीं देनी क्योंकि उसको सूट नहीं करेगा, तो आपका बच्चा हमेशा एक रिस्क पे रहता है। तीसरी मेजर बीमारी होती है थैलेसीमिया, जो खून की बीमारी होती है। अगेन इसके बारे में काफ़ी बाद में पता चलता है। काफ़ी प्रेग्नेंट मॉम्स को भी थैलेसीमिया के लिए आजकल चेक किया जाता है because उसका असर डायरेक्टली उनके बच्चे की ग्रोथ पे होता है। इसी तरीके से hormones related, metabolism related disorders, ये सारे इस टेस्ट के अंडर कवर किए जाते हैं, जो बेसिकली ये बताता है कि आपके बच्चे का एक हेल्दी लाइफस्टाइल लीड करने में कहीं पे कोई कॉम्प्लिकेशन दिख रहा है या नहीं। ये टेस्ट कॉस्टली होता है, अगेन ये ऑप्शनल होता है। मेरा बेटा जिस हॉस्पिटल में पैदा हुआ था वहाँ पे ये पार्ट ऑफ the package था। मेरी बेटी जिस हॉस्पिटल में 5 साल बाद पैदा हुई वहाँ पे ये पार्ट ऑफ the package नहीं था। इसीलिए मैं थोड़ा सरप्राइज थी कि इस बार उसके ये टेस्ट क्यों नहीं किए गए। तो मुझे लगा जैसे मुझे इसके बारे में नहीं पता था कि ये कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है, वैसे कितने सारे पेरेंट्स होंगे जिनको इसके बारे में नहीं पता होगा। साथ ही बहुत सारे लोग इंडिया में अपना बर्थ गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में करते हैं। गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में ज़रूरी नहीं है कि इन सारे टेस्ट के ऑप्शंस भी आपको दिए जाएं। तो it is a good idea कि आप अपने गायनाकोलॉजिस्ट के साथ ये डिस्कस करें कि क्या टेस्ट्स मेरे बेबी पे रन होंगे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने से पहले। अगर ये फैसिलिटी वहाँ अवेलेबल है तो गुड, अगर अवेलेबल नहीं है तो आप इसे बाहर से ज़रूर करा लीजिए। देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि बेबी की बर्थ पे उसका ब्लड सैंपल लिया जाता है उसका ब्लड ग्रुप टेस्ट करने के लिए, तो उसी सैंपल को अगर हम यूज़ करें ये जो लाइफ थ्रेटनिंग डिसीजेस हैं इसको टेस्ट करने के लिए, तो वो हम सबके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तीसरा एग्जामिनेशन होता है जॉन्डिस। तो जॉन्डिस के लिए नॉर्मली डॉक्टर्स जो विजिट पे आते हैं वो बेबी को देख लेते हैं। हाउएवर कई बार ऐसा होता है कि नॉर्मल डिलीवरी होती है, आप घर जाते हो और 4 से 5 दिन के बाद बच्चे का जो कलर है वो पीला होना शुरू हो जाता है या पीलापन बॉडी में आने लग जाता है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि आप जॉन्डिस की बात एक बार डॉक्टर से ज़रूर करें। और चौथी इंपॉर्टेंट चीज़ एक टेस्ट नहीं है बट आपको ध्यान रखना है कि बर्थ पे बच्चों को कुछ ज़रूरी वैक्सीन मिलती है जो 24 घंटे के अंदर अंदर ही दिए जानी चाहिए। मेक श्योर वो वैक्सीन्स आपके बच्चों को ज़रूर मिले, because again उनको नहीं दिए जाना आपके बच्चे के लिए लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है। तो गाइज मैं फिर से बोलूँगी, जिन टेस्ट की मैंने बात करी ये कंपलसरी नहीं है, ये ऑप्शनल है, बट मुझे ऐसे लगता है कि एक हेल्दी लाइफस्टाइल लीड करने के लिए अवेयरनेस होना कि आपका बच्चा ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, that is always better because precaution is better than cure, rather than delay हो जाना और फिर आपको पता चलना कि कोई प्रॉब्लम है और फिर ट्रीटमेंट्स में इशू आना। आप काफ़ी सारे डॉक्टर्स से बात करेंगे तो वो बताएंगे कि अगर अर्ली चीज़ों के बारे में पता चल जाता है तो उनके ट्रीटमेंट्स के रिजल्ट्स भी बेटर होते हैं, वर्सेस लेट पता चलता है तो ट्रीटमेंट्स जो हैं वो उस तरीके से रिस्पॉन्ड भी नहीं करते जैसे पहले करना चाहिए।
तो I hope इस वीडियो ने सारे पेरेंट्स की हेल्प करी होगी। उसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को एंड करती हूँ और एक इन्फॉर्मेटिव बात आपको बताती हूँ, क्योंकि आप एक न्यू पेरेंट हैं तो एक ब्रांड आपको ज़रूर चेकआउट करना चाहिए। अमेजॉन पे ब्रांड का नाम है Plumbunny, जहाँ पे आपको बहुत अच्छी क्वालिटी के न्यूबॉर्न एसेंशियल्स अफोर्डेबल प्राइसेस पे मिल जाएंगे। जैसे राय का पिलो मिलेगा जो बेबी का फ्लैट हेड प्रिवेंट करने में हेल्प करता है, बहुत ही सॉफ्ट आपको Towels मिल जाएंगे, Swaddles मिल जाएंगे ताकि आप बच्चे को रैप करें, जो शुरू के 3 महीने में बहुत ज़रूरी है। बहुत सॉफ्ट ऑर्गेनिक Towels आपको मिलेंगे, Blankets आपको मिलेंगे और बड़े बच्चों के लिए भी आपको यहाँ पे पिलोज मिल जाएंगे। तो बहुत अच्छी वैरायटी अवेलेबल है, मैं काफ़ी ज़्यादा इसे यूज़ करती हूँ। Do check it out, link is in the description box. Thank you, bye bye.